लेखन की दुनिया का अजूबा है कृष्णा सोब्ती कृष्णा सोब्ती अपनी जिंदगी के 92 वर्षों में हमेशा चर्चा में रही उन्हें देश का सबसे बड़ा ज्यान पीठ पुरुसकार मिला और वही वे भारत्य सहित्य की शायद एकमात्र ऐसी लेखी का हैं जुनकी हर कृती किसी ना किसी कारण से चर्चा अत्वा विवाद का विश्य बनी और वही शायद एकमात्र ऐसी लेखी का हैं जिसने पदम भूशन सरीखा राष्टिय सम्मान वर्ष 2010 में सर्फ इसी तर्क के साथ ऐस्विकार कर दिया कि एक लेखक के तोर पर मुझे भला प्रतिष्ठान से दूरी बना कर रखनी चाहिए कृष्णा सोप्ती लंबे समय से दिल्ली में ही रहती रही और उनकी एक कृती गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान तक के नाम से प्रकाशित हुई जो उनकी अजब की लेखन शमता को बया करती है 18 फर्वरी 1925 को पाकिस्तान के गुजरात में जन्मी कृष्णा सोप्ती की पहली कहानी लामा 1950 में शपी थी तब से लेकर अब तक वह किसी ना किसी लेखन के बहाने चर्चा में बनी रही अपने एक उपन्यास मित्रो मरजानी के प्रकाशन के साथ ही चर्चा का सिलसिला शुरू हुआ था जो अब तक जारी है जिन्दगी नामा, दिलो दानिश, ए लड़की, डार से बिचुड़ी, हम हश्मत, यारों के यार, तीन पहाड, समय सरगम, सूरज मुखी अंधेरे के, बादलों के घेरे, सिक्का बदल गया दादी अम्मा, मेरी मा, कहां, जाने का दर्द है, गुजरात पाकिस्तान से, गुजरात हिंदुस्तान तक यह यात्रा जारी है अमरिता प्रितम से उनके कुछ विवाद रहे, कृष्णा सोप्ती का बहुत चर्चित उपन्यास, जिन्दगी नामा जब राजकमल से आया, तो अचानक चर्चा में आ गया 1980 में इसे सहित्य अकैजमी पुरुसकार भी मिला, इसी के साथ अमरिता प्रितम की एक किताब आई, हर दत का जिन्दगी नामा, जिसके नाम को लेकर विवाद हुआ, और कृष्णा सोप्ती ने कौपी राइट उलंगन का मुकदमा कर दिया, जिसका पैंसला 24 साल बाद आया लेकिन पैंसला उनके खिलाब था, हाँ वो बात अलग है कि तब तक अमरिता प्रितम की मृत्यू हो चुकी थी, नोट बंदी के दर्मया भी कृष्णा सोप्ती ने एक कविता लिखी, जो अमिताब श्रीवास्तव की फेस्बुक वॉल पर दर्ज है, कविता कुछ यूं थ गुमशुदा घोडे पर सबार हमारी सरकार, नागरिकों को ताना शाही से लाम बंदी क्यों करती है, और फिर दोलत मंदों की सलाम बंदी क्यों करती है, सरकारे क्यों भूल जाती है कि हमारा राष्ट्र एक लोकतंत्र है, और यहां का नागरिक घुलाम दास नहीं, वो लो महादेश का स्वाभिमान नागरिक है सियासत की एहतर्ज बदलिये एक अन्य अवसर पर सार्वजनिक मंच से दिया गया उनका एक वक्त अव्य भी चर्चा में रहा सोपती ने कहा था किसी भी देश की महांती की पहचान उसके सहित्य से होती है भारतिय सहित्य से हलका सा परिचा रखने वाले भी जानते हैं कि वह उदार्ता, बहुलता, सांजेदारी और समन्वे के मुल्यों में रचा बसा है यही भारतियता है कि जिसका निर्मान भारत की सभी भाषाओं के लेखकों ने किया जिन लेखों को का भारतिय सहित्य से कोई परिचे नहीं जिने भारतियता का कोई बोध ही नहीं है वे भारत के लेखों को भारतियता सिखाएं और उसके विरोध को मैनुफेक वर्ड बताएं इससे बड़ी कोई विडंबना हमारे समय में नहीं हो सकती सोपते की लेखनशेली भी अलग है वही एक स्थान पर लिखती है वक्त को सजदा किया हजार बार इस बार तो हाँ हो हर बार एक ही आवाज आई नहीं नहीं दोस्तों अगर विरासत में मिल गई हो नहीं तो क्या कीजेगा नै किसी से कुछ कहिए नै सुनाईए नै दुख मनाईए नै दर्द को सहलाईए बस देखते चले जाईए देखते चले जाईए जिन्दगी की सीधी सपाट सड़क को जिस पर आपको चलते ही जाना है दूसरों की निगाहों में अपने को देखती हूँ तो एक सीधी साधी खुद्दार शक्सियत वक्त और खुदा दोनों ही जिस पर जादा महरबान नहीं फिर भी दोस्तों हमने जिन्दगी के हाशिये पर अपनी कलम से कभी घुम का नाम नहीं लिखा कभी तबियत बहुत मचली तो अपने से यही कह दिया ना हुआ तो ना सही फिर सही फिर सही सच कहें तो यही धिठाई हमें पालती रही इसे हमने अपने को संभालने नहीं दिया हमारा कर्तब बस इतना ही रहा शायद इसलिए अपने को ऐसे कमरे पसंद है जिन से मैं बाहर को जाऊं, तो कोई फरक मालूम ना दे, ना यह लगे कि मैं अभी यहा हूँ, और ना यह grip यहां नहीं हूँ, मेरे होने ना होने के बावजोद कमरा अपने कमरे पन में बंधा रहे, हाँ, वो बातौर है कि ऐसे कमरे घरों में नहीं होते, जहां पर होते हैं, वहां आप गैर हाजिर नहीं होते अल्मारी में जादा कपड़े मेरा माधा गरम कर देते हैं लगता है मेरी बाहर और अंदर की सफाई पर कोई रंग बिरंगी कूची फेर गया कुछ भी खरीदने की तरह मुझे लिखने की भी कोई जल्दी नहीं होती कुई हट बड़ा हट नहीं होती यही कि कुछ लिखने को होगा तो लिख डालेंगे ना लिख सके तो हमारे दोस्त लिख डालेंगे एक जालिम सी तट सथा दिल दिमाग पर कबजा किये रहती है चाहा बहुत पर इससे छुटकारा ना मिल सका यही वज़ा है कि बहुत बड़ा वक्त खाद बन कर रह गया बरसों कोई रचना उगने का नाम नहीं लेती कई बर ऐसा हुआ कि कुछ लिखने के लिए किसी कहानी उपन्यास का कच्चा माल उसका टेक्स्चर हाथ की पोरों में महसूस किया उसी राद यह भी हुआ कि पूरी की पूरी कहानी आँखों के आगे जिन्दा होती चली गई बस लिखी जाने से पहले ही कहानी खत्म ऐसी कहानिया उपन्यास मैं कभी नहीं लिख पाती जो शुरू से आखिर तक ब्योरेवार मुझे बिना लिखे ही मालुम हो जियों ही कहानी की कडियां मेरी आँखों के सामने घूमी खोज करने की संघर्ष करने की मेरी गर्मी मर जाती मैं बहरी दबाव में नहीं लिखती मैं अपने सबूत होने में रच कर पैट कर जीने की तरह लिखती हूँ उसी वक्त लिखती हूँ जब लिख डालने के सिवाए कोई चारा न रह जाए ऐसी महान वैसाफ गो लेखीका को जो 18 मरवरी 1925 को जन्मी और 25 जन्मरी 2019 को इस दुनिया से चली गई इस लेखीका को मेरा यानि की डॉक्टर चंदरतरिखा का सलाम और मैं केशो मैता आपको बता दूँ कि ये जो आर्टिकल मैंने पड़ा है ये भी डॉक्टर चंदरतरिखा की कलम से है